इस लेक्चर के अंदर हम Minkowski Distance को देखेंगे, जो एक जनरलाइज फॉर्म है मैनहट्टन एंड euclidean distance को ही रिप्रेजेंट करती है, बट इसमें हम एक पैरामीटर यूज़ करते हैं which helps us to calculate either Minkowski और सॉरी आइदर यूक्लिडियन और आपका manhattan distance. किस तरीके से कैसे फ़र्क है ये सारा कुछ मैं आपको इक्वेशंस के थ्रू समझाता हूँ। Let's jump into our screen. यहाँ पे अगर आप देखें तो जिस एक टॉपिक की यहाँ पे हम बात करने वाले हैं that is Minkowski distance. Minkowski distance, ठीक है, मिनकोस्की का जो डिस्टेंस मैट्रिक्स है हम उसके बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। और यूक्लिडियन और manhattan distance की ये एक जनरलाइज्ड फॉर्म है, ठीक है। से फॉर एग्जांपल अगर आपने Minkowski Distance को मेजर करना है तो आप कुछ इस तरीके से इक्वेशन लिखेंगे, D of P comma Q. अगर मैं यहाँ पे पी से क्यू तक का जो डिस्टेंस है वो लिखता हूँ तो इसको मैं कुछ इस तरीके से लिख सकता हूँ कि summation of I is equal to one to N और यहाँ पे X I minus Y I और यहाँ पे सिंपली हम लिख देते हैं वन ओवर पी, ठीक है। अच्छा, पी क्यू को आप एक्स वाई भी लिख सकते हैं, आपके पॉइंट को आप जिससे डिनोट करना चाहें you can denote that one, ठीक है। So it doesn't make any problem. अगर आप एक्स वाई से डिनोट करना चाहते हैं आप उससे कर सकते हैं, पी क्यू से करना चाहते हैं आप उससे कर सकते हैं, जो भी आपने नाम रखने रख सकते हैं। पिछले लेक्चर के अंदर भी मैं पी क्यू कहता रहा हूँ, so it doesn't make any problem. अगर आप एक्स वाई करना चाहते हैं you can do that, equation आपकी इसी तरीके से सेम रहेगी, ठीक है। अब अगर गौर किया जाए यहाँ पे तो आप जब मॉडुलस लेके, सॉरी यहाँ पे भी पैरामीटर आना है और इसका पैरामीटर इस तरीके से वन ओवर पी भी होना है। मैं इस इक्वेशन को यहाँ से बल्कि आपके सामने इक्वेशन जो है मैं एक दफ़ा प्रिंटेड फॉर्म में लिख देता हूँ ताकि आपको इजी रहे समझना इसे। सो, ये जनाब इसकी इक्वेशन है और अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करूँ then it will be easier for you to understand कि distance from X to Y, यानी कि एक वैल्यू का दूसरी वैल्यू से जो डिस्टेंस है, अगर हम Minkowski Distance की बात करें then we can calculate by summing up everything from one to N, वो दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, छः हो, और पहले आपने X I minus Y I लिखना है, इसका पी पैरामीटर लिखना है and then one over P लिख देना है। So this is one of the formula. जो यहाँ पे पी है ये एक पैरामेट्रिक वैल्यू है, P is equal to parameter, ठीक है। जब P की value P is equal to one होगा, यानी कि जब आप P की वैल्यू यहाँ पे वन रखते हैं, ठीक है, तो ये आपका manhattan distance है, manhattan distance के इक्वल आपका रिजल्ट आते हैं। जब आप p की वैल्यू को टू रखते हैं तो ये आपके euclidean distance से सिमिलर ही रिजल्ट आते हैं, यानी कि जो वहाँ पे वैल्यू होगी वही आपकी फाइनली वैल्यू यहाँ पे काउंट हो जाएगी। इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे देता हूँ, जब आप Minkowski Distance की बात करते हैं d from x comma y या p and q भी आप रख सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे x is equal to one comma two है and y is equal to आपके पास जो दो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, this is three comma four. तो आप क्या करेंगे, इसकी बेस पे ये दो पॉइंट है एक्स एंड वाई, ये पहला जो है हमारे पास एक्स वन है, वाई वन है, एक्स टू है, वाई टू है। अगर आप इसको चेक करें तो ये आपके पास एक्स वन वाई वन की बेस पे पॉइंट आता है, ये वाला x two and y two की बेस पे आता है, ठीक है। सो अगर हम इसका फॉर्मूला लिखें तो हमारे पास कुछ इस तरीके से फॉर्मूला होगा, d of x comma y, यानी कि ये जो दो पॉइंट्स हैं एक्स एंड वाई, इनका डिस्टेंस किस तरीके से होगा, वन माइनस थ्री, यानी कि x one minus x two. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ x one minus x two, ठीक है, और यहाँ पे पैरामीटर हम दो लिख रहे हैं, यानी कि पी की वैल्यू मैं यहाँ पे दो लिख रहा हूँ, which is in this equation this p, ठीक है। पी की वैल्यू दो का मतलब euclidean distance से सिमिलर रिजल्ट आएंगे। प्लस मैं यहाँ पे अब दूसरा क्या लिख रहा हूँ, टू माइनस फोर, यानी कि y one minus y two, इसका मॉडुलस लेके इसको हमने यहाँ पे टू लिख दिया, ठीक है। और अगर आप गौर करें हमें इस सभी को ब्रैकेट के अंदर वन ओवर टू भी लिखना है, ठीक है, which is another kind of equation parameter जो हमने यहाँ पे भी लिखा था। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें हमारे पास अगर इसको रिजॉल्व हम करते हैं तो it would be one minus three इसका मॉडुलस का स्क्वायर, ठीक है, प्लस हमारे पास टू माइनस फोर इसके मॉडुलस का स्क्वायर और इसके पूरे की वैल्यू वन ओवर टू, ठीक है। सो अगर आप इसको फर्दर देखें तो ये हमारे पास आता है जनाब फोर, यहाँ पे आएगा हमारे पास टू, ठीक है, इसका स्क्वायर, क्योंकि ये माइनस टू है तो मॉडुलस से माइनस जो है गायब हो जाएगा, but I will write it minus two इसका मॉडुलस का स्क्वायर प्लस माइनस टू इसके मॉडुलस का स्क्वायर और इस सभी का वन ओवर टू। अब अगर आप गौर करें यहाँ पे माइनस टू और मॉडुलस आपस में ख़त्म हो जाएंगे, यानी कि मॉडुलस ने माइनस टू को ख़त्म कर दिया तो टू का स्क्वायर बचा प्लस टू का स्क्वायर बचा और इस सभी का वन ओवर टू आ गया। और अगर मैं टू का स्क्वायर लूँ तो ये फोर है, ये भी फोर है, तो ये एट हो गया और इसका वन ओवर टू आ गया। अगर मैं इसको एट लिखूँ तो वन ओवर टू का मतलब है अंडर रूट टू, यहाँ पे टू आ जाएगा, ठीक है, या अगर ना भी लिखें टू it doesn't matter, तो मैं यहाँ पे इसको रिमूव करता हूँ तो एट का अंडर रूट हमारे पास टू पॉइंट एट थ्री आता है। और अगर आप इसी तरीके से manhattan distance को भी कैलकुलेट अगर करना चाहें, if you calculate manhattan distance, तो आपका रिजल्ट सेम ही आएगा एट का under root. For example one and two है हमारे पास, अब मैं इसी दो पॉइंट्स का वन टू थ्री एंड फोर, इन दो पॉइंट्स का अब मैं कैलकुलेट करता हूँ जनाब मैनहट्टन, सॉरी, euclidean distance, ठीक है। euclidean distance के लिए हम क्या करते हैं, आपको भी पता है कि थ्री माइनस वन, ठीक है, इसका स्क्वायर जो बेस का स्क्वायर है, थ्री माइनस वन का स्क्वायर आ गया। फिर मैंने क्या करना है, प्लस फोर माइनस टू का स्क्वायर और इसका अंडर रूट, ये हमारे पास आ जाता है टू प्लस टू, इसका भी स्क्वायर है, इसका भी स्क्वायर है, अंडर रूट, तो ये मेरे पास फोर प्लस फोर एट, इसका under root which is equal to two point eight three. तो आपने चेक किया कि यहाँ पे Minkowski Distance का जो फार्मूला है वो बेसिकली टोटली डिफरेंट है, लेकिन एट द एंड आपके पास जो रिजल्ट है वो जनरलाइज्ड फॉर्म के अंदर euclidean distance का आएगा। अगर ये पी की वैल्यू वन होगी, अ, पी की वैल्यू टू होगी, अगर इसको वन रखेंगे तो manhattan distance आएगा। तो आपने अभी चेक करना है कि पी की वैल्यू अगर वन रखी जाए तो आपका रिजल्ट क्या आता है, and then you have to do this assignment by yourself. अब Minkowski Distance और यूक्लिडियन प्लस आपका जो manhattan distance है, ये तीनों डिस्टेंस आपको समझ आ गई होगी, लेकिन Minkowski Distance basically generalised form है इन अनदर वे कि आप दोनों डिस्टेंस में से कोई भी वैल्यू रख के इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। It's totally up to you. लेकिन अगर आप गौर करें तो यहीं पे अगर हम manhattan distance को देखेंगे ना तो उसकी वैल्यू हमारे पास टोटली डिफरेंट आएगी। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे टू प्लस टू फोर आ जाएगा हमारे पास, और फोर का जो हमारे पास यहाँ पे टू पॉइंट एट थ्री था ये डायरेक्टली हमारे पास फोर आ जाएगा। तो manhattan distance जो है वो उसकी वैल्यू अगर हमारे पास फोर आती है और जो euclidean distance की टू पॉइंट एट थ्री आती है, तो इन दोनों का अगर हम फ़र्क निकालना चाहें तो आपको भी पता है कि वन पॉइंट वन सेवन के करीब इनका फ़र्क है। ये वन पॉइंट वन सेवन जो मैनहट्टन वर्सेस, अ, euclidean distance है, ये किस चीज़ को शो करता है and how can we actually make a kind of assumption out of it, इसके बारे में हम आने वाले दिनों में डिस्कस करेंगे कि ये जो दोनों डिस्टेंस में फ़र्क है, एक चीज़ में हम डायरेक्ट चले जाते हैं और एक चीज़ में हम थोड़े से ब्लॉक्स के थ्रू जाते हैं, तो इन दोनों में फ़र्क क्या है असल में, ठीक है। And why is it important to calculate, uh, euclidean distance या manhattan distance, और ये एक पैरामीटर होता है जो साइकिट लर्न के अंदर हम ऐड भी करने वाले हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। एक छोटी सी असाइनमेंट आपकी ये भी है, ये जो पी इस इक्वेशन में आ रहा है ना, manhattan distance या जो euclidean distance को शो करता है इन Minkowski इक्वेशन, ये वाला पी, ये आपने देखना है कि ये क्या है। ये बेसिकली एक पैरामीटर है, लेकिन ये पैरामीटर आता कैसे है ये आपने देखना है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि तीन किस्म के डिस्टेंसेस कौन-कौन से होते हैं। अब हम आहिस्ता आहिस्ता आगे मूव करते हैं और अगले लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा हैमिंग डिस्टेंस क्या होता है।